नमस्ते हिंदुस्तान, कैसे हैं आप लोग? जैसे आप सभी को पता है कि Sandeep Singh एक वो शख्स है जो अचानक से सुशांत केस में आता है। Sandeep Singh वो शख्स है जो कि शुरू शुरू में इस तरीके से पूरे पिक्चर में दिखता है जैसे कि वो एक ऐसा शख्स है जो सुशांत की फैमिली का सबसे करीबी है। चाहे वो अंदर हॉस्पिटल के ऊपर हॉस्पिटल में जाने वाला शख्स हो, चाहे वो रिया चक्रवर्ती के साथ रहने वाला हो, या हर मुद्दे पे हर जगह वो साथ देखा गया। लेकिन जैसे ही इंक्वायरी स्टार्ट हुई वो अचानक से लुप्त हो जाता है। लेकिन ये Sandeep Singh कोई और नहीं, ये वही Sandeep Singh है जिसने कि पीएम मोदी पे, मोदी जी पे जो मूवी बनी थी उसको उसने प्रोड्यूस किया था। तो जहां कंट्रोवर्सी में चल रहे Sandeep Singh, जो कि शक के दायरे में Sandeep Singh चल रहा था, उसको अचानक से इतनी क्लीन चिट मिल जाती है और वो अचानक से इतना साफ सुथरा हो जाता है कि 15 अक्टूबर को जैसे सिनेमा घर खुल रहे हैं उसने अपनी मूवी रिलीज होने का डेट का अनाउंसमेंट कर दिया। 15 अक्टूबर को जैसे सिनेमा घर खुलेंगे, पहली मूवी जो रिलीज होगी वो Sandeep Singh की मूवी रिलीज होगी जो मोदी जी पे बनी है। ये मूवी पहले भी आ चुकी है, लॉकडाउन से पहले ये मूवी रिलीज हुई थी, लेकिन अब फिर से इस मूवी को रिलीज किया जा रहा है। क्यों? क्या ये मूवी रिलीज करने का दो कारण नहीं है? पहला कि जो लोग मोदी जी पे भरोसा करते हैं, जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की रिस्पेक्ट करते हैं, उसकी वजह से मूवी देखने जाएं और इनकी जो इतने दिनों से कमाई नहीं हुई वो इससे कमाई हो जाए। इसलिए क्या वजह हो सकती है ऐसे कातिलों की मूवी रिलीज करने की? जो कातिल अचानक से गायब हो जाता है, जो कातिल जो शुरू से स-, सुशांत मुद्दे में कहीं ना कहीं से किसी ना किसी तरीके से दिख रहा है कि उसका भी कहीं ना कहीं कोई हाथ है, अचानक से वो सुशांत का क्या लेना देना उससे, और अचानक से वो गायब क्यों हो गया? उससे किसी ने सवाल नहीं पूछे, उसे कभी भी सीबीआई ने नहीं बुलाया, उसे कभी भी किसी भी ईडी ने नहीं बुलाया, किसी भी मुद्दे पे मुंबई पुलिस ने जांच पड़ताल नहीं करनी चाहिए। और आज वो खुलेआम वापस से 15 अक्टूबर को अपनी मूवी को री रिलीज कर रहा है। किस तरीके का ये न्याय है, किस तरीके का ये कानून है? क्या आपको लगता है कि 15 अक्टूबर को हमें ये मूवी देखना चाहिए सिनेमाघरों में जाकर? बस इसलिए क्योंकि वो मूवी नरेंद्र मोदी जी पे बनी हुई है। हम एक कातिल की बनाई हुई मूवी को देखेंगे जो कि शक के घेरे में है, जो कहीं ना कहीं सब कुछ जानता है कि सुशांत के साथ क्या हुआ था।
ये किस तरीके का कानून है, ये मेरे समझ में नहीं आता। दोस्तों, कहीं ना कहीं और भी एक न्यूज़ आ रही है कि लोगों की ये डिमांड है कि जितने भी सुशांत के चाहने वाले हैं वो ये चाहते हैं और ऐसा उनका मानना है कि जब मूवी सिनेमा हॉल खुले तो सुशांत की आखिरी मूवी दिल बेचारा को बड़े पर्दे पे लगाया जाए। लेकिन मेरा इसमें यह कहना है कि अगर ये दिल बेचारा बड़े पर्दे पे लगता है तो क्या इससे सुशांत को, सुशांत के परिवार को, उनके पिताश्री को फायदा होगा, या किस ये पैसे किसी एनजीओ को जाएंगे, या ये पैसे उन बच्चों को जाएंगे जिनको कि वो कोडिंग सिखाना चाहते थे, या इन ये पैसे उन गांव वालों को जाएंगे जिनके साथ वो खेती बाड़ी करना चाहते थे, या पैसे फिर और फिर से उसके प्रोड्यूसर को मिलेंगे, या टैक्स लगने पर वापस से सरकार को मिलेगा, महाराष्ट्र सरकार को मिलेगी, या फिर उस स्टेट की गवर्नमेंट को जाएगी। क्या ये मूवी टैक्स फ्री रिलीज होगी और ये मूवी का पैसा जाएगा किसको और हम क्यों देखने जाएं? जहां हम इंसाफ की गुहार लगा रहे हैं, क्या आपको लगता है कि इस तरीके का एक फिर से फीलिंग्स का मजाक नहीं उड़ाया जा रहा? ये चीजें तय होनी, ऑफिशियल अनाउंसमेंट होना बाकी है, लेकिन Sandeep Singh की मूवी जो मोदी जी पे बनी है वो तय है, ऑफिशियली अनाउंस्ड हो चुकी है कि 15 अक्टूबर को सिनेमाघरों में आ रही है। इस पर आप लोगों का क्या राय है प्लीज बताइएगा कि इस पर आप लोगों का क्या सोचना है। मोदी जी पे बनी है ये मूवी, वापस से चाहे किसी पे भी बनी हो कोई मूवी, लेकिन अगर वो मूवी कराने वाला प्रोड्यूसर जो सबसे बड़ा शक के घेरे में है कि वो जानता है कहीं ना कहीं SushantSingh राजपूत का कत्ल का कहीं ना कहीं कोई किस्सा, उस हॉस्पिटल का, कूपर हॉस्पिटल का राज क्या है, वो कहीं ना कहीं इन सब चीजों से वाकिफ है, क्या हमें उसकी मूवी फिर से सिनेमा घर में अगर आती है तो हमें क्या देखना चाहिए या नहीं? प्लीज इस पर आपका क्या राय है जरूर बताइएगा। दोस्तों, इतना ही नहीं, अभी जैसे आप लोगों को पता है ये पहली बार ऐसा हुआ है कि जो मूवी कल जैसे लक्ष्मी बॉम्ब का टीजर आया, इसके मेकर्स ने लाइक्स डिसलाइक्स के बटन्स ऑफ कर दिए और ट्रेंडिंग चला दिया कि most view teaser Laxmi bomb. क्यों? कौन है वो लोग जो एक तरफा तो बोलते हैं कि बॉयकॉट करना है और एक तरफ इसको देखते हैं? जब हमें इनसे कोई मतलब ही नहीं है, इन्हें जब इग्नोर करना है तो प्लीज ऐसे को इग्नोर करें, इन्हें देखने की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि इनको इग्नोर करना ही इनकी सबसे बड़ी सजा होगी आज के टाइम में। जैसे कि आप सभी को पता है, जब हम पहले कॉल करते थे तो एक कोविड का मैसेज आता था जो एक फीमेल वॉइस में थी, लेकिन अब यही कोविड का मैसेज हमारे महानायक महानायक AmitabhBachhan जी की आवाज में है।
क्यों? क्या यही कोविड के मैसेज क्या ऐसे इंसान को नहीं दिया जा सकता था जो मैसेज जिनको की रोजगारी की जरूरत है, जिनको की काम की जरूरत है, जिनको की पैसे की जरूरत है, क्या उनका भी हक नहीं छीन दिया गया? ये इस चीज को भी AmitabhBachhan जी की आवाज दिया गया है। और क्यों दिया गया? उसमें उस मैसेज का हमें मैसेज क्लियर नहीं मिल रही थी। कोविड का जो संदेश था, जो फीमेल वॉइस आ रही थी, उससे क्या मुझे और आपको समझ में नहीं आ रहा था? आखिर क्या प्रॉब्लम थी उस फीमेल वॉइस में? या इस पूरे भारत में, पूरे विश्व में इकलौता AmitabhBachhan जी ही थे जिनको कि कोरोना हुआ था, जिसलिए उनको आवाज दी दी आवाज देने दी गई। उनकी आवाज में मुझे तो बहुत इरिटेटिंग लगता है जब मैं अब किसी को फोन करती हूँ, मोस्ट इरिटेटिंग। मुझे किसी को कॉल करने बहुत ज़्यादा इरिटेटिंग लगता है, तो मैं अब ज़्यादातर प्रेफर करती हूँ कि मैं उनको व्हाट्सएप कॉल कर लूँ, जिससे कि मुझे उस बिग बी का आवाज़ सुनना ना पड़े। To be very honest, I am not kidding friends, मैं व्हाट्सएप कॉल प्रेफर करने लगी हूँ जब से बिग बी का आवाज़ कोविड मैसेज देता है। और ऐसा क्यों हुआ, क्यों कराया गया ऐसा? और यही कराना था तो एक ऐसे इंसान से क्यों नहीं कराया गया जिसको कि पैसे की जरूरत है, जिसको कि जॉब की जरूरत है, जिससे कि किसी का घर चल सकता था? क्या ये किसी गरीब का, किसी रोजगार, किसी जरूरतमंद का हक नहीं छीना जाता? क्या आपको नहीं लगता ऐसे एड्स, ऐसे चैनल्स, ऐसे बैनर्स, ऐसे ब्रांड्स जो इन लोगों का नाम लेकर, इन लोगों का ब्रांड, इन लोगों का स्टार्स का मोहरा लेकर, इन लोगों के जरिए अपने ब्रांड्स का जो प्रमोशन करते हैं, उनसे हमें रिक्वेस्ट करना चाहिए कि ऐसे लोगों का जरिया बनाकर आप अपने ब्रांड का प्रमोशन ना करें। अगर ब्रांड का प्रमोशन करना ही है तो एक आम आदमी से, छोटे पर्दे पे जो काम करते हैं कलाकार, उनसे आप प्रमोशन कराएं। और क्या हमें किसी चीज को खरीदने के लिए ऐसे प्रमोशन करने वाले की जरूरत है? क्या हम ऐसे चेहरे की आदी हैं? क्या हमें ऐसे चेहरे की जरूरत है? क्यों आखिर ये कब तक? हम क्यों नहीं ऐसे ब्रांड्स के लिए रिक्वेस्ट करते हैं, ईमेल करते हैं? अगर कोई कुछ नहीं कर सकता लेकिन वो इतना कर सकता है, हर कोई इंसान आज के टाइम में सोशल मीडिया इस्तेमाल करता है, तो क्या वो अपने घर से बैठकर इन ब्रांड्स को ईमेल नहीं कर सकते, ट्वीट नहीं कर सकते कि आप इसे ऐसे लोगों के जरिए से अपने ब्रांड्स का प्रमोशन बंद करें? दोस्तों, it's a high time, please इसे इस्तेमाल करें थोड़ा सा। सब एक अपने घर में बैठकर जिम्मेदार बन सकते हैं। Please think think over it. This is the only time when you have to boycott these Bollywood stars, endorse brands. आपको उन लोगों को सबक सिखाना है बॉयकॉट करके, इग्नोर करके, जैसे कि वो हमारे लिए एग्जिस्ट ही नहीं करते। जैसे कि पूरे मुंबई इंडस्ट्री ने SushantSingh राजपूत को इग्नोर किया इस तरीके से जैसे कि वो एग्जिस्ट नहीं करता था उन लोगों के लिए। Please understand. Thank you so much. जय हिंद।